नौ आदमियों को हेलीकॉप्टर से उतारा जाता है। इनके हाथ बंधे हुए हैं और आंखों पर पट्टी लगी है, साथ ही पूरा शरीर खून में सना हुआ है। ये खड़े खड़े लड़खड़ा रहे हैं और मानो कई दिनों से इन्हें खाना भी नसीब नहीं हुआ है। इनके बाद हाथ में बंदूक पकड़े हुए कुछ आतंकवादी भी उतरते हैं। बेबस दिखने वाले ये लोग इजरायली हैं और ये आतंकवादी इन्हें एक कतार में सामने खड़े जहाज की तरफ ले जाने लगते हैं। दूसरी तरफ से एक आदमी चीख कर कहता है, ना मुरादो, खाना नहीं खाया क्या, तेज चलो। जहाज के सामने पहुंचकर इन्हें रुकने को कहा जाता है। इसके बाद हाथ में ए के फोर्टी सेवन पकड़े हुए एक आतंकवादी इनकी तरफ आता है और कहता है, डरो मत, तुम्हें कुछ नहीं होगा। ऐसा कहते ही वो इजरायलियों पर गोलियों की बारिश कर देता है और तुरंत ही बाकी आतंकवादी भी इन्हें गोलियों से भून कर रख देते हैं। ये बेकसूर लोग फड़फड़ाते हुए मर जाते हैं। अब सवाल ये खड़ा होता है कि आतंकवादियों से हमेशा एक कदम आगे रहने के लिए मशहूर मोसाद के होते हुए ये आतंकवादी इजरायलियों तक कैसे पहुंच गए और क्यों मोसाद इन्हें खुलेआम नरसंहार करने से रोक नहीं पाई। इससे भी ज़्यादा हैरान करने वाला सवाल ये है कि इन आतंकवादियों ने Germany में उनकी आर्मी की मौजूदगी में ये सारा खेल रचा है। क्यों दुनिया की सबसे शक्तिशाली मोसाद और यहाँ तक कि जर्मन आर्मी भी इन थोड़े से आतंकवादियों के सामने घुटने टेक देती है? जानेंगे आज के वीडियो में। 5 सितंबर 1972 सुबह के चार बजकर तीस मिनट पर Germany के म्यूनिख शहर में Olympics को शुरू हुए एक हफ्ता हो चुका है और आज ये छोटा सा शहर म्यूनिख गहरी नींद में डूबा हुआ है। यहाँ की सड़कों पर दूर दूर तक अंधेरा है और सन्नाटा पसरा हुआ है। अब तेज हवा भी चलने लगती है और सड़क पर अंधेरे में से कुछ लोगों की छवि उभरती नजर आ रही है। देखते ही देखते ढीले ढाले ट्रैक सूट में मुंह पर नकाब पहने हुए आठ लोग इस अंधेरे से बाहर निकलते हैं। ये दबे पांव इधर उधर झांकते हुए एक बिल्डिंग की चार दीवारी पर चढ़ जाते हैं और बिल्डिंग के पीछे वाले दरवाजे से अंदर घुस जाते हैं। ये वही बिल्डिंग है जिसमें Olympics खेलने आए इजरायली एथलीट्स बेफिक्र होकर सो रहे हैं। अंदर घुसते ही ये अपनी पीठ पे टंगे बैग में से ए के फोर्टी सेवन निकालकर उसे रेडी टू फायर पोजीशन में सेट कर लेते हैं। अब ये ग्राउंड फ्लोर पे एक कमरे का दरवाज़ा खटखटाते हैं और कुछ जवाब ना मिलने पर फिर से खटखटाते हैं। यह खटखटाहट सुन सामने वाले कमरे में सो रहे इजरायली खिलाड़ी गुड फ्रेड की आंखें खुल जाती हैं और वो की होल से बाहर झांकता है। आधी रात को बंदूकों के साथ नकाबपोश आदमियों को देखकर वो घबरा जाता है और तुरंत इस कमरे में सो रहे बाकी खिलाड़ियों को उठाने लगता है। तभी उसे बाहर खड़े आदमियों के पैरों की आवाज़ इस कमरे की तरफ आगे बढ़ती हुई सुनाई देती है। बाहर मौत हर पल दरवाजे के करीब आ रही है और अंदर इसके दोस्त गहरी नींद में सो रहे हैं। ये सोच गुड फ्रेड और घबरा जाता है और अब वो एक आदमी को पकड़कर हिला देता है कि तभी जोर से आवाज आती है और कमरे का दरवाजा नीचे गिर जाता है। इसके बाद एक एक कर ये नकाबपोश आदमी हाथ में मौत का फरमान लेकर कमरे में घुस जाते हैं।
आखिर ये नकाबपोश आदमी इजरायली खिलाड़ियों के कमरे में ही बंदूक लेकर क्यों घुसते हैं? दरअसल 1948 में इसराइल की फॉर्मेशन के बाद से ही पीएलओ नाम की एक संगठन इसराइल को दुनिया के नक्शे से मिटाना चाहता था और वह आए दिन इजरायलियों पे अटैक भी करता था, लेकिन ये इसराइल का कुछ खास नुकसान नहीं कर पा रहे थे। इसी कारण से इसराइल को कोई गहरा झटका देने का मौका ढूंढ रहे थे और उन्होंने ध्यान दिया कि जर्मन ओलंपिक्स में सिक्योरिटी का इंतजाम इतना स्ट्रांग नहीं है, इसलिए उन्हें वो मौका आज Germany में इजरायली खिलाड़ियों पे अटैक करके मिल जाता है। लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि आज ये इजरायली खिलाड़ियों को मारने नहीं बल्कि कुछ ऐसा करने आए हैं जो इसराइल के हर नागरिक के रोंगटे खड़े कर देगा। अब जैसे ही आदमी कमरे में घुसते हैं, सभी खिलाड़ियों की आंखें अचानक खुल जाती हैं और खिलाड़ियों को कुछ समझ आता उससे पहले ही ये आतंकवादी सामने खड़े गुड फ्रेड की नाक पे बंदूक मारते हैं और उसे नीचे गिरा देते हैं। कोई और कुछ कर पाता उससे पहले ही ये सबको उनके बिस्तर से लात मारकर नीचे गिरा देते हैं और फटाफट सबके हाथ और पैर बांधने लगते हैं। लेकिन इन्हीं में से एक एथलीट विनबर्ग बिना डरे चीख कर कहता है, बुज़दिलो, हिम्मत है तो मेरी हथकड़ी खोलो, तुम्हारी सारी गर्मी निकाल दूंगा। यह सुन आतंकवादियों के हेड, जिसका नाम ईशा है, उसकी सनक जाती है और वो इसके मुंह पे जोर से लात मारता है। तुरंत ही वीनबर्ग की नाक से खून की धार निकलने लगती है, लेकिन फिर भी वो ईसा की आंखों में गुस्से से देखता रहता है। ईसा से ये बर्दाश्त नहीं होता और वो विनबर्ग को कॉलर से पकड़कर कहता है, तेरी ये बहादुरी तेरे बाकी दोस्तों की जान ले सकती है। इसके बाद विनबर्ग के सर पे बंदूक लगा के उसे बाकी खिलाड़ियों के कमरे की तरफ ले जाने को कहता है। विनबर्ग मजबूरी में ईसा और उसके कुछ साथियों को फर्स्ट फ्लोर पे ले जाता है और एक कमरे का दरवाज़ा खटखटाता है। जैसे ही एक खिलाड़ी अंदर से कमरे का दरवाज़ा खोलता है, विनबर्ग चिल्ला देता है, ये आतंकवादी हैं, सारे भाग जाओ। ऐसा करने से कमरे के अंदर और बाहर दोनों जगह हड़बड़ी मच जाती है। कमरे के अंदर खिलाड़ी जान बचाने के लिए भागने लगते हैं और कमरे के बाहर आतंकवादी उनकी जान लेने के लिए भागने लगते हैं। आतंकवादी तुरंत कमरे में घुस जाते हैं और खिलाड़ियों के साथ हाथापाई शुरू हो जाती है। इधर विनबर्ग इंसा के मुंह पे कोहनी मार उसे बेसुध कर देता है। इतने में एक खिलाड़ी खिड़की से नीचे कूद जाता है, लेकिन मौत के मुंह से भागते हुए इस खिलाड़ी को एक आतंकवादी देख लेता है और वो अगले ही पल धड़ाधड़ 20 राउंड फायर कर देता है। भाग रहा खिलाड़ी इतनी गोलियों के बाद भी नीचे गिरने की बजाय लगातार भागता रहता है। दरअसल गोलियों का रास्ता तो वीनबर्ग की चौड़ी छाती ने रोक लिया है। अपने साथी को बचाने के लिए वीनबर्ग 20 के 20 राउंड अकेले ही झेल लेता है और खून से लथपथ तुरंत जमीन पर गिर जाता है। यह देख ईशा के दिल को अचानक सुकून मिलता है और वह मरे हुए विनबर्ग को लात मारता है और अंदर ही अंदर बहादुर जैसा महसूस करने लगता है। यह दृश्य देख सारे खिलाड़ी डर जाते हैं और तुरंत ही सरेंडर कर देते हैं। अब इन आतंकवादियों के कब्जे में इतने इजरायली नागरिक हैं कि इजरायली प्राइम मिनिस्टर से जो चाहें वो करवा लें और ये आगे चलकर करवाएंगे भी।
सुबह छह बजे Germany में सूरज की रोशनी तो फैल चुकी है, लेकिन आज का दिन सबसे काले दिनों में से एक होने वाला है। म्यूनिक पुलिस चीफ मैनफ्रेड का फोन बजता है और ये खबर सुन वह तुरंत बिल्डिंग की तरफ निकल पड़ता है। मैनफ्रेड वो काबिल ऑफिसर है जिन्हें क्रॉस ऑफ मेरिट से नवाजा गया था। इनकी काबिलियत से कोई भी जर्मन पुलिस वाला अनजान नहीं है, क्योंकि ये बड़े बड़े क्रिमिनल्स को धूल चटा चुके हैं। उधर ईसा घमंड में चूर है कि मुझे तो कोई भी हाथ नहीं लगा सकता, लेकिन इस बात से अनजान है कि आज उसका पाला मैनफ्रेड जैसे जिद्दी अफसर से पड़ा है, जो उसके जिहाद का भूत उतारने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। बिल्डिंग के बाहर एक कैंप में मैनफ्रेड आतंकवादियों के बारे में जानकारी ले रहा था कि तभी एक आदमी ईसा की डिमांड वाला कागज मैनफ्रेड को दिखाता है, जिसमें लिखा है, इजरायली जेलों में बंद सारे आतंकवादियों को छोड़ दिया जाए, नहीं तो हर तीन घंटे में एक खिलाड़ी को मार दिया जाएगा। कैंप में मौजूद एक मिनिस्टर कहता है, ये कुछ नहीं करेगा, आतंकवादियों की तो आदत होती है। मैनफ्रेड उसकी बात काटते हुए कहते हैं, इंसा डरपोक है, मुझे लगता है वो खिलाड़ियों को सच में मार देगा। ये कहने के साथ ही मैनफ्रेड समझ जाते हैं कि अब गलती की कोई गुंजाइश नहीं है और यहीं से मैनफ्रेड के लिए उल्टी गिनती भी शुरू हो जाती है। सबसे पहले वो आतंकवादियों की संख्या जानने के लिए चार पुलिस वालों को वेटर के भेष में खाना देकर भेजते हैं। ईसा कोई रिस्क नहीं लेता है और इन्हें खाना बाहर रखकर वापस जाने को कह देता है। कमरे में खिलाड़ी बिल्कुल सहमे हुए एक दूसरे से चिपक कर बैठे हैं और मन ही मन सोच रहे हैं कि इंसा किसको सबसे पहले मारेगा। ईसा डरे हुए खिलाड़ियों को देख बहुत खुश हो रहा है और वो बार बार इनको गाली निकाल रहा है। उधर मैनफ्रेड हार नहीं मानते और इंसा से डायरेक्ट कहते हैं कि अगर तुम्हें मांगे पूरी करवानी है तो पहले हमें देखना होगा कि सभी ठीक तो हैं। इंसा को भी हाँ करनी पड़ती है और दो निहत्थे पुलिस वालों को कमरे में एंट्री मिल जाती है। ये खिलाड़ियों से बात कर आतंकवादियों की संख्या भी गिन लेते हैं। इंसा से पुलिस वाले ज्यादा बर्दाश्त नहीं होते और वो तुरंत ही इन दोनों को बाहर फेंक देता है। अब मैनफ्रेड आतंकवादियों की संख्या जान चुके हैं और वो एक दमदार स्ट्राइक का प्लान बनाते हैं। इसके लिए स्पेशल बॉर्डर फोर्सेस के कमांडोज को म्यूनिक में उतारा जाता है, लेकिन कैंप में मौजूद मिनिस्टर मैनफ्रेड से बार बार कहता है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, ये कितने ही दिन ऐसा करेंगे, आखिर में ये खुद ही सरेंडर कर देंगे। मैनफ्रेड अपने सीनियर को कन्विंस करने की कोशिश करते हैं, लेकिन मिनिस्टर मानने को तैयार ही नहीं है। इसी बीच खबर आती है कि इंसा ने एक खिलाड़ी के सर से गोली आर पार कर दी है और मैसेज दिया है, अब हर एक घंटे में यही होगा। यह सुन मिनिस्टर मैनफ्रेड से नजरें नहीं मिला पाता और मैनफ्रेड तुरंत अपने कमांडो को आगे बढ़ने का इशारा करते हैं। कमांडो सबसे पहले पिछले दरवाजे से थर्ड फ्लोर पर जाएंगे। इसके बाद वहां से चिमनी पाइप से घुसकर नीचे स्क्रॉल करते हुए आतंकवादियों तक पहुंचकर अटैक करेंगे। प्लान पूरा फुल प्रूफ है और इधर कमांडोज ईसा का शिकार करने के लिए चिमनी पाइप में घुस जाते हैं। यहाँ ईसा को निहत्थे खिलाड़ियों को छेड़ने में बहुत मजा आ रहा है और वो कभी किसी को लात मार रहा है तो कभी किसी को गाली दे रहा है और बार बार कह रहा है, जब तक तुम लोग जिंदा हो मुझे मारना तो दूर कोई हाथ भी नहीं लगा सकता।
बस घमंड में वो इस बात से अनजान है कि ऑटोमेटिक हथियारों वाले यमदूत चिमनी पाइप में क्रॉल करते हुए थर्ड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर तक पहुंच चुके हैं। यहाँ इंसा एक खिलाड़ी को अपना थुका हुआ निवाला खाने के लिए मजबूर कर रहा है। उधर कमांडोज कमरे में जो चिमनी पाइप की ओपनिंग है वहां पहुंच चुके हैं और एक कमांडो नीचे कूदने के लिए पाइप का ढक्कन हटाने लगता है। तभी वो देखता है कि इंसा भागकर खिलाड़ियों के पीछे छुप रहा है और बाकी आतंकवादी खिलाड़ियों पे बंदूक तान देते हैं। कमांडोज को कुछ समझ नहीं आता। तभी एक कमांडोज की नजर बिल्डिंग के बाहर बहुत सारे कैमरों पर पड़ती है जो सारा दृश्य लाइव टेलीकास्ट कर रहे हैं। इस टेलीकास्ट के कारण इंसा को उसके सर पे मंडराती मौत टीवी में दिख चुकी थी और कमांडोज खिलाड़ियों की सुरक्षा को देखते हुए नीचे कूदने की जगह क्रॉस करते हुए वापस चले जाते हैं। इधर कैंप में मैनफ्रेड टेबल पर जोर से हाथ मारता है और चिल्लाकर कहता है कि मीडिया यहाँ कैसे पहुंच गई। तभी मिनिस्टर बड़े गर्व से कहता है, इन्हें तो मैंने भेजा था, शायद तुम भूल गए हो, हमारे देश में फ्रीडम ऑफ प्रेस है। ये सुन मैनफ्रेड जोर से अपना जबड़ा भींचते हैं। उधर ईसा इतना घबरा जाता है कि वह अनाउंस कर देता है कि अब एक सेकंड भी वेट नहीं करेंगे, तुरंत हमारा इजिप्ट जाने का इंतजाम करो। मिनिस्टर जिसके कारण खिलाड़ी अभी मरते मरते बचे थे, वह फिर बेशर्मी से कहता है, यह तो अच्छी बात है, वो खुद ही इजिप्ट जाना चाहते हैं, इसी बहाने हमारे सर से ये आफत भी हट जाएगी। मैनफ्रेड जवाब देते हैं, आप शायद सही कह रहे हैं सर, मैं इनका जाने का इंतजाम करता हूँ। उधर इंसा का मैसेज पहुंचाया जाता है कि रात नौ बजे उन्हें हेलीकॉप्टर से एयरपोर्ट और फिर इजिप्ट भेज दिया जाएगा। ईसा के चेहरे पर अचानक खुशी आ जाती है, लेकिन गुड फ्रेड जिसकी नाक से अब भी खून निकल रहा है वो बोलता है, जो दूसरों के लिए खड्डा खोदते हैं वो उसमें खुद ही गिरते हैं। ईसा ये सुन बौखला जाता है और अपनी बंदूक से गुड फ्रेड की आंख फोड़ देता है, जिसके बाद वो दर्द से चिल्लाने लगता है। बार बार ये टॉर्चर देख इस समय तक खिलाड़ियों ने जिंदा बचने की उम्मीद छोड़ दी है। रात नौ बजे बिल्डिंग की छत पर दो हेलीकॉप्टर उतरते हैं। आतंकवादी खिलाड़ियों के हाथ बांधकर और आंख पे पट्टी लगाकर उन्हें बारी बारी हेलीकॉप्टर में बिठा देते हैं। दोनों हेलीकॉप्टर करीब आधे घंटे बाद एयरपोर्ट पे लैंड कर जाते हैं। एयरपोर्ट का दृश्य बिल्कुल नॉर्मल है। सामने एक बड़ा सा जहाज खड़ा है, एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग दिखाई दे रही है, खराब बस खड़ी है और दूर दूर तक सन्नाटा है। ना कोई सिक्योरिटी ना कोई इंतजाम। यह देख इंसा एक्साइटेड हो जाता है और मन ही मन सोचता है, बस अब हेलीकॉप्टर से उतरेंगे और खिलाड़ियों को जहाज में बैठाकर यहाँ से नौ दो ग्यारह हो जाएंगे। वो अपने साथियों को नीचे उतरने का इशारा करने लगता है कि तभी उसे गुड फ्रेड की वो बात याद आ जाती है और वह अकेला ही जहाज की तरफ चलने लगता है। इंसा इस बात से बेखबर है कि ये इंतजाम मिनिस्टर ने नहीं बल्कि मैनफ्रेड ने किया है। उन्होंने इस सन्नाटे में चारों तरफ अपने स्नाइपर बिछा रखे हैं। खराब बस में कमांडोज इसकी जान लेने को तैयार बैठे हैं। मैनफ्रेड के प्लान के हिसाब से जैसे ही खिलाड़ी और आतंकवादी हेलीकॉप्टर से उतरेंगे, स्नाइपर्स एक साथ फायर करके आठ के आठ आतंकवादियों को पलक झपकते ही मार डालेंगे। अब इंसा जहाज में घुस गया और कुछ देर तक बाहर नहीं आता है। मैनफ्रेड मोसाद चीफ और मिनिस्टर जो टूटी हुई बिल्डिंग से ये देख रहे हैं, उन्हें लगता है कि अब बाकी लोग उतरेंगे और वो हेलीकॉप्टर की तरफ लगातार टकटकी लगाए देखने लगते हैं। जैसी उम्मीद थी वैसा ही होता है। एक एक कर सारे खिलाड़ी और आतंकवादी हेलीकॉप्टर से बाहर निकलते हैं। मैनफ्रेड को यह सही मौका लगता है क्योंकि ईसा दूर है और सारे आतंकवादी क्लियर व्यू में हैं। वो अपने स्नाइपर को फायर करने का सिग्नल देने लगते हैं कि तभी मिनिस्टर टोकता है, ये लोग तो जा रहे हैं, क्यों रिस्क लेना है, अब इजिप्ट ही इसे संभाल लेगा। मैनफ्रेड का सब्र अब टूट जाता है और वो मिनिस्टर की तरफ गुस्से में देख एक झटके में बोलता है, आपको शायद फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं इन बेकसूरों को मौत के मुंह में नहीं फेंक सकता। वो अपने स्नाइपर को तुरंत फायर करने का इशारा दे देते हैं। इधर स्नाइपर्स अपनी गन लॉक कर निशाना साधते हैं और ट्रिगर दबा देते हैं। अब पूरा एयरपोर्ट गोलियों की आवाज़ से गूंज उठता है, लेकिन मैनफ्रेड नोटिस करते हैं कि गोलियां तो खिलाड़ियों को लग रही हैं और इधर उधर नज़र घुमाने पे दिखता है कि इंसा ने धड़ाधड़ अपनी पूरी मैगजीन खिलाड़ियों पे खाली कर दी है और उसे देख सारे आतंकवादी भी गुडफ्रेड और बाकी खिलाड़ियों को एयरपोर्ट के बीचों बीच गोलियों से छन्नी कर तुरंत ही मौत के घाट उतार देते हैं। दो सेकंड की देरी के कारण आज कुछ ऐसा हो गया जो मैनफ्रेड ने अपने कैरियर की सबसे मुश्किल सिचुएशन में भी नहीं देखा था। इधर स्नाइपर्स भी फायर कर रहे हैं और छह आतंकवादी तो तुरंत ही मर जाते हैं, लेकिन इंसा और एक बचा हुआ आतंकवादी फायरिंग करते हुए हेलीकॉप्टर की तरफ भागने लगते हैं कि तभी कमांडोज की एक टुकड़ी बस से निकल इनके पीछे भागने लगती है। स्नाइपर भी इंसा पे गोलियां चला रहे होते हैं और वो इनसे बचते हुए हेलीकॉप्टर से सिर्फ दस कदम की दूरी पर है। अचानक वो जमीन पर गिर जाता है और एक कमांडो पीछे से उसके कमर में गोली मारता है। इतने में ही कमांडोज दूसरे आतंकवादी को भी अपने कब्जे में ले लेते हैं। बेकसूर खिलाड़ियों को ना बचा पाने के कारण मैनफ्रेड खुद को कोसने लगता है और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। दोस्तों, ये सारा दृश्य मोसाद चीफ ने भी अपनी आंखों से देखा है। मोसाद चीफ जिसके हाथ इजरायली सरकार ने बांध रखे हैं, वो अपने अंदर के गुस्से को कड़वी दवाई समझकर निगल जाते हैं। वो Germany से वापस तो आ गए थे, लेकिन इस दर्दनाक दृश्य को वो भूल नहीं पा रहे थे। इसी के चलते वो एक ऐसे डेयरिंग ऑपरेशन को अंजाम देते हैं जिसमें वो इस अटैक के लिए जिम्मेदार हर उस इंसान को दुनिया के अलग-अलग देश में घुस-घुस कर मारते हैं। और उस ऑपरेशन का नाम था वर्थ ऑफ गॉड, जिसमें मोसाद आतंकवादियों को मारने से पहले उनके घर फूलों का गुलदस्ता भिजवाती थी और फिर उसको मौत के घाट उतार देती थी। दोस्तों, अगर आपको वर्थ ऑफ गॉड की वीडियो देखनी है तो comment में हमें बताएं और वीडियो पर कम से कम दस हज़ार लाइक ज़रूर करिए ताकि हम जल्दी से जल्दी आपके लिए ये वीडियो ला पाएँ। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। जय हिंद।